क्या ये इत्तेफाक है कि जो लोग पकड़े जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं कांग्रेस के लेना देना है उनका?
नहीं, सवाल ये है कि ये जो एक आत्मविश्वास खो चुके हैं, ये चुनाव का नहीं, जनता के साथ उनका कोई कनेक्ट ही नहीं, इसलिए हर चीज में उनको झूठ बोलना पड़ रहा है। आपने जैसे कहा CAA में झूठ बोले, जैसा वो किसान आंदोलन में झूठ बोले, जैसे वो हमारे कोई भी निर्णय हो, हर प्रकार से झूठ फैलाना। क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि ये तो होता ही चला जा रहा है, तो रोक तो सकते नहीं है, खुद कुछ कर नहीं सकते, तो फिर आप कंफ्यूजन पैदा करो, झूठ फैला करके ही कंफ्यूजन पैदा कर सकते हो। तो ये उन्होंने एक खेल शुरू किया है।
अग्निवीर पे झूठ बोला।
सब मैंने कहा ना, कोई विषय ऐसा नहीं है जो देश हित का हो, वो दे, उसकी चर्चा कभी की नहीं है उन्होंने, स्टडी किया नहीं है, किसी ने पकड़ा दिया, उनको लगता है इससे लोग भड़केंगे, वोट मिलेगा, और उनका इरादा है भड़काना। और अब वो पूरी तरह फर्जी बातों पर ही निर्भर है, फर्जी नारों पर निर्णय है, वो ये, ये हाल है उनका। अब ये जो फर्जी खेल चल रहा है, फर्जी वीडियो के सहारे चुनाव जीतने की कोशिश इस देश में कभी नहीं चल सकती जी। और मैं मानता हूँ जमीन की स्थिति बिल्कुल अलग है जी। अब ये कभी ईवीएम को लेकर के क्या फर्जी चलाते हैं, कोई मुझे बताए जी। लोग मुझे कहते हैं कि मोदी जी इतनी मेहनत क्यों करते हो, कभी तो सोचो अगर ईवीएम मेरे हाथ में होता तो मुझे ये मेहनत करने की क्या जरूरत है, मैं टोकन ईवीएम करके चला आता। मैं दिन रात मर रहा हूं, टूट रहा हूं, क्यों? देश की जनता के पास क्यों जा रहा हूं भाई? लेकिन अब फेक चलाते जा रहे हैं, चलाए जा रहे हैं।